दोस्तों अगर आप WhatsApp यूजर हैं तो आपके लिए बहुत ही बड़ी खुश खबरी है WhatsApp के अंदर एक features जो है वो लागू हो चुका है और दो नए features अभी कुछ हपतों या मेहने में लागू हो जाएंगे तो कौन-कौन से दो नए features आ रहे हैं WhatsApp के अंदर और कौन सा features जो है वो WhatsApp के अंदर लागू हो चुका है वो सारी चीजें जानने से पहले मैं आपसे एक request करना चाहूंगा आपने अभी तरक किस चैनल के subscribe नहीं करा है तो नीचे लाग बटन दिख रहा होगा उसके पर click करके subscribe कर लिजे और बगल में आपको bell icon मिल रहा होगा उसके पर click करके all button के अपर click कर लिजे और आपने अभी जल्दी सुड़ी को शुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले हम जान लेते हैं कि WhatsApp के अंदर कौन सा features जो है वो लागू हो चुका है तो अभी हम WhatsApp के अंदर किसी का भी profile feature की screenshot नहीं निकाल सकते हैं Android phone में अगर आपके पास Google Pixel का phone है तो screenshot निकलेगी लेकिन पूरी के पूरी black screenshot न जाएगा अगर आपको यकिन नहीं है तो आप अपनी Android में WhatsApp open कीजिए और उसमें आप screenshot निकाल के देख सकते हैं यहां पर कोई भी screenshot नहीं आएगी profile picture की तो यह features अभी Android में लागू हो चुका है और Apple में भी बाकी है और थोड़े दिन में Apple में भी यह screenshot वाला जो features है वो लाग हो जाएगा तो यह features लागू हो चुका है WhatsApp के अंदर दोस्तों अभी हम जानेगे कि कौन सा नया features WhatsApp के अंदर add होने वाला है यह हाला कि नया features नहीं है यह पुराना ही features है लेकिन इसमें upgrade किया गया है इस तरह से भी आप समझ सकते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं status की status हम पहल लगता था WhatsApp के अंदर लेकिन अब ऐसा नहीं होगा अब पूरा एक मिनिट तक यानि 60 सेकंड टक हम इतना बड़ा वीडियो यानि status हम अपने WhatsApp के अंदर लगा सकते हैं यह features थोड़े दिन में काम करने लेगा WhatsApp के अंदर कुछ हफ्तों या महिनों में आप सभी के पास यह update आ थोड़े ही दिनों में और दूसरा जो features है वो UPI से लेकर है तो पहले भी यहाँ पर QR code scan करने का option था लेकिन इसको भी improve करेंगे WhatsApp के अंदर अभी इसकी testing चालो है लेकिन थोड़े दिनों में यह भी हमें देखने को मिलेगा WhatsApp के अंदर QR code scan करने के लिए और यह बहुत ही fast काम करेगा जिस तरह से phone पे Google पे हम use करते हैं और उसमें एक shortcut दिया गया होता है QR code का तो हम QR code इसके पर click करके directly scan करते हैं और scan करके तुरंद पर इसा transfer करते हैं उसी प्रकार से WhatsApp के अंदर भी QR code scan करने के लिए एक option मिलेगा वो भी shortcut में ठीक है directly बहुत ही आसान तरीके से हम directly QR code के अब पर click करेंगे directly QR code open हो जाएगा और आप directly scan करके तुरंद पेसा transfer कर सकते हैं UPI से ये features भी add होने वाला है कुछी दिनों के अंदर ये अभी कुछ week और कुछ महिनों के अंदर ये features भी हमें WhatsApp के अंदर देखने को मिल जाएगा तो ये three features जो है वो अभी add होने वागा एक features तो add हो गया है लेकिन दो ने features अभी add होने बाकी हैं वो थोड़े दिनों में आपको WhatsApp में देखने को मिलेगी तो ये आपको features कैसे लगे हैं नीचे comment में ज़रूर बताएगा और इस video से थोड़ा सा भी knowledge मिला तो इस video को like कर दीज और bell icon को press करके all button के अपर click कर दीजे तो चलिए अब यहां next video में ऐसी ही खास information वाली video के साथ फिर सिमने वाले हैं thank you